तो हेलो फ्रेंट्स गुड मॉर्निंग वेल्कम बैक टो दे चैनल तो फ्रेंट्स यहां पर मैं सुबह सुबह उठ गई हूं और कभी होता है लगे शूट कर लेती हूं कभी नहीं कर पाती हूं लेकिन योगा बता दू करती रोज हूं 10 मिनट की चाहिए टाइम निकाल लेती हूं अब आज मेरे पास बहुत जादा ताइम नहीं था बट आप पर बनाने हैं तो उसमें लग जाता है तो यहां पर मैं एक्ससाइज जल्दे-जल्दी कर लेती हूं लेकिन इतना ना करूं तो पूरा दिन शेरिर भारी रहेगा प्य में रहते हैं ज्यादा बहुत ज्यादा है वे हए नहीं हो movement नहीं कि तक मैंने तो ज़िया है तो भी तरह तो ही तोड़ा ही विव्य शरीरी सरी रहता है और जया किक सुबщее बहुत काम होता है बिल्कुल भी टाइम नहीं होता है तो आज मेरा मतर जा रही है सेजन मतर का जารातो मेरा निमोना उबना लूंगी ना तो आनेके बाद स्कूल से फर्ट से डस प्रें पर चाल चावल बन जाता है क्योंकि चावल में तो टाइम लगता नहीं और निमोना और चावल का कॉंबनेशन बहुत अच्छा लगता है और यहां पर बना रही हूं जो मैं कहा रही थी ने रसगुले के चासनी का बिल्कुल नियू रिस्पी यह है कि इसमें आटा है और दूद और मैंने मिक्स किया है दूद के साथ और मैंने बहुत सारा ड्राय फ्रूट इसके अंदर डाल दिया है और थोड़ा सा मीठा सोड़ा और यह पहले अच्छे से फिट चुका है अब इसमें जगह नहीं देख सकते हैं कि पूरा भर गया है लेकिन मैंने सबसे पहले इसको अच् पेस्टेंड में डाल दोंगे बट यह अभी अप्पि बन रहे हैं इसको निकालोंगे फिर बीच में उसको डालोंगी फिर बीच में इसको डालोंगे ऐसे मेरा हो रहा है आज सुबह से अज से करो तो बहुत टाइम लगता है और सिम पे ही अच्छा पकता है अगर आप तेज करोगे तो जल जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाता है और जब तक यह हो रहा है टाइम लग रहा तब तक मैंने देखी हैं मल्टी टासकिंग वाला काम किया है फट़टा-फट मै मैं इस वहां चतनी है तो यहां पर आप रखना कर रहे हूं this अगले जाना है सब्सक्क्राइब और ज़णा हो सकता है मतलम मैं सारा भरूंगी और और मैं दो टिफिन भर की ले गई थी मतलब यह स्टिफिन में भर गया तब भी बच गया था तो मैंने दो टिफिन भर लिया था और इनकी लिए चार-पांच घर पे छोड़ दिया था क्योंकि यह मीठा वाला तो खाते नहीं है अपते खा लेंगे और चेकनी और मैं भी चार हाथ ऐसे हो जाता है ना बिल्कुल देवी जी बन जाओ आठ हाथ हो जाए तब काम हो जाए स्कूल जाने के लिए यहां पर चट्नी भी रख लेती हूं स्टाफ के लिए और बस किचन का काम हो गया हरी देखी बिल्कुल फुल हो चुका है मैं नहां के तयार होंगी है इस पेशल ओकेजन है तो हम ऐसे जाते हैं पेरेंट समय ऐसे देखते हैं तो लगता है फूरा साथ तो ड्रेस अब बता दूंप सब्सक्राइब को पूरा लोग दिखा दिखा दिखती हूं यह पूरी साड़ी तो चलिए अभी मैं स्कूल चलती हूं आने के बाद फिर मि पीटिम है तो पेरेंट साजाएंगे उससे पहले हम पहुचे स्कूल पहुचे तब ही तो अच्छा है तो चलिए मिलती हूं आने की बाद बने रहीगा व्लाग में बहुत ज्यादा इंट्रस्टिंग होने वाला है तो यहां पर आगे स्कूल से आप बहुत गर्मी लग रह है और मैं बता दो इसकूल में बहुत अच्छी रही बहुत मस रही और आज का पीटिम रगने का सिर्फ एक कारण था कि जो बच्ची इक तो वीग चल रहे हैं उनको कैसे चलाया जाया कि थोड़ा बहुत बढ़ों कर जाया होता है कि हमारे हाँ थोड़े से वीग बच्चे जो थे उनके लिए मैंने पीटिम स्पेशली बोल के मैं से रखवाई थी हाला कि आज से कैसे टेड़े था और चुटी का दिन था बैट मैंने चुटी नहीं ले ने दी किसी टीचर को मेरे साथ साथ टीचर को आना पड़ गया लग जिनकी पीटिम और पेरेंस को मैंने बोल अच्छों से भी बोल रहता है तो मैं अच्छों से भी बोल रहे हूं कि बेटा वो वाइल टेखने के लिए आगे की भी मतलब आगे भी टाइम है पर जो है ना अगर पेपर में अच्छा रिजल्ट नहीं आए ना पूरे साल की जो मैने तो भो खराब हो जाएगी इसलिए सिर्फ एक महीने के लिए मोबाइल का भी एक टाइम फिक्स कर लो थोड़ी देर के लिए देखू सारा दे मोबाइल पे लगना अच्छी बात नहीं है मैं खुद वीडियो बनाती हूं बट मैं भी मोबाइल तब ही लेती हूं मेरा काम मोबाइल का है लेकिन तब भी इसके पहुद भी में घर के सारे काम करके पहले जो काम होता वो करके उसके बाद ही मोबाइल के उठाती हूं तो आप लोगी जिसे पढ़ाई कर लिए थोड़ा सा मर बहलाने के लिए दस मिट पंद्रे मिट चला लिए बस इतना है इस से ज्यादा नहीं कि सारा दे मोबाइल में खेलते रहो तो अब इसे लग जाओ थोड़ा खोड़ा करके अगर क्लियर करोगे तो भी एक महिना है पेपर में अभी भी मैं कह रही हूं तो भी आप कर जाओगे तो प्लीज अभी भी बढ़ाई पर फोकस करो अपनी और अपनी मम्मी पापा की बात मानों ओके तो आज की जो याज की वीडियो है ना यह बच्चों की उपर में मैं बनाई हूं और मैं अभी भी कह रहे हूं जो भी बच्चे मतलब बोर्ड एक्जाम भी दे रहे हैं ना उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर वो पेपरों के गैप में भी जो पेपर को गैप होता ना दो तिन दिन क अच्छे से और जो अगला पेपर उसकी उसकी तियारी करे ना तो भी पेपर बहुत अच्छा हो जाएगा सच में कह रहे हूं लेकिन इसके लिए आपको सीरियस होना पड़ेगा ऐसा नहीं चलेगा कि सिर्फ बुक लेके बैठे हो कुछ बच्चे होते बुक लेके बैठे दिमाग में कुछ और चलता है नहीं जब आप लोना तो आपका दिमाग जो है बिल्कुल कॉंसेंट्रेट से बुक में ही आपका दिमाग करी और होना ही नहीं चाहिए लिए सिर्फ एक महीने ज्यादा अच्छे से कर लो पढ़ाएगी पूरे साल का जो रिजल अच्छा है आपको भी खुद को भी प्राउड फील अपने उपर कि हां मैंने कर लिया अच्छा लगता है और एक ना कॉंफिदेंस जगता है और सच मेरी बात इस वीडियो से मैं बता रहे हूं अपने पूरे स्कूल की बच्चों को एक मैसेज देना चाहती हूं कि एक महीना जो भी य आपके अंदर मेरी बात मालो बिच्चे बहुत सुखी रहोगे संगम मैम की बात मालो और सची बच्चे जब मनूब जाया तो आप TV देख सकते हो मुबाइल भी देख सकते हो बाहर भी जा सकते हो ऐसा नहीं कि सब को छोड़के लेकि मेरे यह कहने का मतलब है कहते ना अत्त किसी चीज की अच्छी नहीं होती अगर चाहत से ज् conocum लेकिन मतलब ऊड़ा परोड़ा प्रेक लेकिए-छ थोड़ा जम ब्रेक युदा समस्टी बी कर लो जी तो आपको देखोगे आपको श्यादा एनगर्जी आई Giving के लिए अब मैं कहते हूं जो आपको स्लेवस समझ में नहीं आ रहा है जिस सब्जेक्ट में आपकी पकड़ थोड़ी सी कम है उसको ज्यादा टाइम दो और जिस सब्जेक्ट को आपको लगता है यह मुझे अच्छी तरह आता है उसको भी सरसरी निगाह करके साइड में रख सब्सक्राइब के लिए और दूसरे बच्चे हैं अगर बात मेरी समझ में आए तो यह टाइम जो है ना मिल्कु पढ़ाई का टाइम है यह वीडियो अच्छ लगी आप लोगों के लिए जो मैंने यह वीडियो स्पेशल बनाई है कि पढ़ाई को थोड़ा-थोड़ा करके करोगे तब भी हो जाएगी और जो सब्जेक्ट आपका सबसे वीक है उस पर ज्यादा टाइम तो ज्यादा फोकस करो टीचर से पुछो कैसे छो थोड़े-थोड़े मनलग थोड़े-थोड़े पार्ट में टाइम अपना मैनेश्मेंट करो पढ़ाई करो और अपने टाइम टैबल फिक्स करो अपना टैबल जब तक आप लोग धा तब तक कुछ भी नहीं हो पाएगा होका यह कि आपको लगेगा मेरे पास टाइम ही नहीं है और जाये जिस दिन आप टाइमटे वल्फिक्स कर लोगे उसना पर की आपके पास ताइम रहेगा सच में तो िडियो लेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई!